नमस्कार किसान भाइयों, मालवा किसान चैनल में आपका स्वागत है। किसान भाइयों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ऊटी लहसुन में हमें आखिरी पानी कब पिलाना चाहिए। ऊटी लहसुन से हमें क्या पहचान देखने को मिलती है कि यही समय सही रहता है आखिरी पानी पिलाने का, किस अवस्था में ऊटी लहसुन हो जाती है उसके बाद आपको पानी नहीं पिलाना रहता है। किसान भाइयों, इस तरीके की समस्या बहुत सारे किसान भाइयों के साथ में होती है कि वो बहुत ज़्यादा पानी पिला देते हैं ऊटी लहसुन को, जिससे उनका क्या होता है कि लहसुन का कंद नहीं बन पाता है, यानी कि मालवी भाषा में बोलते हैं कि गांठियाँ नहीं बन पाता है। तो मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आपको ऊटी लहसुन में आखिरी पानी कब पिलाना चाहिए। और किसान भाइयों, आपसे अनुरोध रहेगा कि यदि आप इस चैनल पर पहली बार आए हो तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने सभी किसान भाइयों तक जरूर शेयर कीजिए जो ऊटी लहसुन की खेती करते हैं। तो चलिए हम पूरा वीडियो में डिटेल से समझते हैं और पहचान करते हैं कि किस समय की अवस्था में हमें ऊटी लहसुन को आखिरी पानी पिलाना चाहिए। तो किसान भाइयों, आप देख पा रहे होंगे ये ऊटी लहसुन का जो पौधा है इसमें इस तरीके का अगर बंद पत्ता आना शुरू हो जाता है उसके बाद आपको क्या करना रहता है कि आखिरी पानी पिला देना चाहिए। यानी कि आप देख सकते हैं कि ये इस तरीके का जब बंद पत्ता आ जाता है ऊटी लहसुन में तो उस समय पर आपको क्या करना है, आखिरी पानी पिलाना है। ये इसकी पहचान रहती है ऊटी लहसुन में कि इस तरीके का आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे तरीके से कि इस तरीके का अगर बंद पत्ता अगर आपके ऊटी लहसुन में आना शुरू हो गया है तो आपको आखिरी पानी पिला देना है। इसके बाद आपको कोई भी पानी पिलाने की आवश्यकता नहीं रहती है, क्योंकि किसान भाइयों यही समय सही रहता है ऊटी लहसुन में आखिरी पानी पिलाने का। अब किसान भाइयों, मैं बता देता हूं कि एक पहचान और आपको करना है कि यदि आपके ऊटी लहसुन में इस तरीके की अगर कली बनना शुरू हो गई, या फिर इसे बोलते हैं एंटीना भी बोलते हैं बहुत सारे किसान, अगर आपके ऊटी लहसुन में इस तरीके का एंटीना यानी कि जो एंटीना बनता है या बंद जो डोरी आती है, ये क्या आती है, ये जो आती है ना, ये भी इसी बंद पत्ते पर ही आती है। तो अगर आपके ऊटी लहसुन में इस तरीके से आप देख सकते हैं अच्छी तरीके से इस तरीके से बंद डोरी जो बन जाती हैं, और जो बंद डोरी बनती है ये बंद पत्ते पर ही बनती है। तो अगर ये बंद डोरी अगर आपके ऊटी लहसुन में बनना शुरू हो गई तो इसके बाद आपको बिल्कुल भी पानी नहीं देना है। इस बात का आपको ज़रूर ध्यान रखना है। आपको क्या करना है कि अगर आपके फसल में बंद डोरी बन गई है तो इसके बाद आपको बिल्कुल भी पानी नहीं देना, वरना आपकी ऊटी लहसुन की पैदावार सही तरीके से नहीं होगी। तो किसान भाइयों, मैं एक बार और बता देता हूँ, अगर आपकी ऊटी लहसुन में अगर इस तरीके का बंद पत्ता आना शुरू हो गया है, इस तरीके से आप देख सकते हैं, अगर इस तरीके का बंद पत्ता आना शुरू हो गया है तो ये समय सही रहता है ऊटी लहसुन में आखिरी पानी पिलाने का। लेकिन जब आपके ऊटी लहसुन में इस तरीके से बंद डोरी या एंटीना बन जाता है, इस तरीके का आप देख सकते हैं ये डोरी जो है, अगर ये डोरी बन गई, इसके बाद आपको बिल्कुल भी पानी नहीं पिलाना है। अगर आप पानी पिलाते हो तो आपके ऊटी लहसुन की पैदावार ज़रूर कम देखने को मिलेगी, क्योंकि ये सही समय रहता है कि जब आपके ऊटी लहसुन में एंटीना बनना शुरू हो जाता है, उसके बाद ऊटी लहसुन को बिल्कुल भी पानी की आवश्यकता नहीं होती है। तो किसान भाइयों, मैं उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो में मैंने जो आपको जानकारी दी है कि ऊटी लहसुन की आप किस तरीके से पहचान करके इसमें आखिरी पानी दे सकते हैं, तो आपको बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। और किसान भाइयों, यदि आपको मेरे बत, मेरे द्वारा जो बताई गई जानकारी अच्छी लगी हो और आप इस चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने सभी किसान भाइयों तक जरूर शेयर कीजिए। और किसान भाइयों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।